तो क्या था कारण जिसकी वजह से आधी रात में Abhishek और मनारा के बीच जम करके फाइट हुई? वेल, वजह था दही का डब्बा, जिसकी वजह से आधी रात में रायता फैला। सुबह सुबह mannara chopra काफी अपसेट लग रही है, काफी दुखी लग रही है और उनको लग रहा है कि लड़ाई का कोई कारण ही नहीं था। यहाँ पर बाबू भैया उनसे कहते हुए नजर आ रहे हैं कि यहाँ पर किसी के सामने भी अच्छा बनने की जरूरत नहीं है। तो मनारा कहती है अच्छा, बहुत ही नॉर्मल था। अब यहाँ पर आधी रात में दो बजे बोलोगे कि दही का डब्बा उठा दो तो फिर अपना भी, हम लोग का भी कोई मूड होता है, तो कोई मुद्दा था ही नहीं। मैं वैसी हूँ नहीं खानजादी के जैसी कि दो दो तीन तीन हफ्ता हफ्ते तक के ग्रजेस रख के चलूं, मैं वैसी बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैं तो नॉर्मल हो जाती हूँ। उस दिन पोहा बना रही थी, पोहा उसको भी मैंने दे दिया, उसको बोला तू खाएगा, उसने खा लिया। तो मुद्दा कुछ नहीं था लड़ाई के लिए, ये कैसा मुद्दा था वो भी आधी रात में। उसके बाद राइडर कहते हैं कि यहाँ पर लड़ने के लिए कोई मुद्दा बड़ा नहीं चाहिए होता है, ऐसे ही मुद्दे बन जाते हैं। तो यहाँ पर लड़ाई झगड़े जम करके हुए हैं और कहीं ना कहीं इसमें पिसे हैं munawar faruqui, क्योंकि दोनों के साथ ही दोस्ती है मुनावर की। और कल जिस तरीके से लड़ाई झगड़ा हुआ, उसमें गाली गलौच हुई, उसके बाद यहाँ पर मुनावर ने Abhishek को रोका था। तो Abhishek को ये बुरा लगा कि मुनावर ने इससे पहले कितनी भी लड़ाइयां होती हैं बिग बॉस के घर में, मुनावर कभी भी किसी की लड़ाई के बीच में नहीं आते, लेकिन वो कल ही क्यों आते हैं? तो मुनावर उनको बताते हैं कि अभी वो बॉन्ड बन चुका है, शुरुआती हफ्तों में अगर यही लड़ाई हुई होती तो मैं नहीं आता, लेकिन अब वो बॉन्ड तेरे साथ बन चुका है, अब सातवां आठवां हफ्ता लग चुका है, तो मैं बीच में आऊंगा। गाली गलौज में मैं कोई मॉरल पुलिसिंग नहीं करता हूं। तो यहाँ पर Abhishek को अपनी तरफ से मुनावर ने क्लियर कर दिया, लेकिन फिर भी Abhishek को कहीं ना कहीं मन में ये है कि मनारा थी, इस वजह से वो बीच में आया, मनारा को डिफेंड कर रहा है। फिलहाल क्या कहना है आपका, कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you.